हेलो, नमस्कार, आदाब, कैसे हैं आप? Bhavana Good Feel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं अभी बनाने जा रही हूँ मेथी की बहुत ही खस्ता मठरी। और ये मठरी आप किसी भी त्यौहार पर ट्राई कर सकते हो। आप चाहे त्यौहार ना सही, आप वैसे ही नॉर्मली घर में चाय के साथ में आप इस मठरी को बना सकते हो। बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टी लगती है ये मेथी वाली मठरी है। अभी ये गरम गरम है इसलिए थोड़ी सी ये सॉफ्ट है, लेकिन जैसे ये ठंडी हो जाएगी तो एकदम खस्ता हो जाएगी। तो देख लेते हैं इस मठरी को बनाने का सबसे आसान तरीका। और इसकी जो लेयर्स हैं बिल्कुल एकदम अलग-अलग हैं और चाय के साथ खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और इस मठरी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और चाय के साथ खाने में बहुत टेस्टी लगती है। हल्की फुल्की भूख लगी है तो भी आप इसे खा सकते हो। टमाटो सॉस के साथ में बहुत बढ़िया लगती है ये खस्ता मठरी। तो सबसे पहले मैंने इसको बनाने के लिए लिया है ये मैदा। तो मैं इसमें दो कटोरी मैदा ले लेती हूँ और उसको मैंने छान के लिया है। तो ये दो कटोरी मैंने मैदा इसमें डाल लिया है और इसके बाद में कुछ डालेंगे इसमें मसाले। तो मैंने ये इसमें बीच में होल बना लिया है और इसमें ये लिया है काली मिर्ची का दरदरा पाउडर लिया है। काली मिर्ची को मैंने कूट लिया है हल्का सा। साथ ही कसूरी मेथी ली है एक चम्मच, बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है, टेस्ट भी बढ़िया आता है। और आधा चम्मच ली है मैंने अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा इस तरह से कस कर, कस करके डालेंगे। और इसमें आधा चम्मच लिया है मैंने नमक, इसको नमक को मैंने डाल लिया है। इसके बाद में ये चौथा दो चुटकी लिया है सोडा और मैंने आधा चम्मच लिया है बेकिंग पाउडर। और इस सबको डालने के बाद में ये मैंने हल्का गुनगुना मैंने तेल लिया है। हाँ, आप इसे थोड़ा सा गुनगुना करके लीजिए। तो इसको मैं मैंने डाल लिया है। साथ में ये गुनगुना पानी लिया है तो इसे भी इतना ही डालूंगी। और इसके बाद में मैं इसको अच्छे से इसको अच्छे से गूंथना नहीं है, बस इसको बस थोड़ा सा बाइंड करना है, बस इकट्ठे करते जाना है ताकि इसमें लेयर बनी रहे। तो इस तरह से मैं इसे जैसे कि आटा गूंथते हैं ऐसे नहीं करना है। और थोड़ा सा ये सूखा सूखा सा हो रहा है तो उसमें दो दो बूंद पानी डालते जाना है। और आप देख सकते हो मैंने इसे बिल्कुल आटे की तरह नहीं गूंथ रही हूँ, सिर्फ इसे इकट्ठा कर रही हूँ ताकि इसकी जो अंदर वाली लेयर है वो एकदम क्लियर रहे। और इस तरह से मैंने इसे सबको इकट्ठा कर लिया है आटे को। और इकट्ठा करने के बाद में मैं इसे पाँच दस मिनट के लिए छोड़ दूंगी ऐसे ही, ताकि ये अच्छे से आटा सेट हो जाए। तो मैं इसे ऐसे छोड़ देती हूँ। पूड़ी वाला आटा मैंने बनाया है, जिस तरह से पूड़ी करते हैं। तो पाँच मिनट हो गए हैं। इसके बाद में हम इसके छोटे छोटे इस तरह से बॉल बना लेंगे। जिस शेप की आपको मठरी बनानी है उसी तरह के छोटे छोटे इसके बॉल बना लेंगे। तो मैं इसको इस तरह से, जिस तरह से लड्डू बनाते हैं इस तरह से इसके मैं बॉल बना लेती हूँ। तो सभी बॉल को मैंने तोड़ के रेडी कर लिया है क्यूब साइज में। तो मैंने इसको तोड़ लिया है।
इस तरह से आपको बनाना है। और ये मठरी बनाना बहुत आसान है, ज़रूर से बनाइएगा। तो इस तरह से मैं हाथों से इसे प्रेस करते हुए इसको थोड़ा सा शेप लेंगे। इसमें आपको बेलन का यूज़ नहीं करना है, बस इसी तरह हथेली से आप इसे प्रेस करके थोड़ा सा इसको पतला कर लीजिए। तो सभी को मैं इस तरह से रेडी कर लेती हूँ और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो आप देख सकते हो इसके जो लेयर्स हैं वो एकदम प्रेस हो गए हैं, अंदर ही दब गए हैं, लेकिन जब ये फ्राई होंगी तो एकदम जस्ट डबल हो जाएँगी। तो गैस को चालू कर लिया, कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई गर्म हो गई है तो इसमें डालेंगे फ्राई करने के लिए हम तेल डालेंगे। तो तेल हल्का सा गर्म हुआ है, ज़्यादा एकदम तेज गर्म नहीं करना है, तो हल्का सा गर्म हुआ है तो मैं इसको सभी को डाल देती हूँ। और जब ये ऊपर फूल के आ जाएँगी तब हमें इनको पलटना है। तो बस मैं गैस को मैंने बिल्कुल लो कर रखा है और धीरे धीरे इनको सेकते देना है। और इस तरह से आ, मैं इनको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देती हूँ ताकि जब तक ये ऊपर फूल के आएँगी तब हम इनको पलटेंगे। तो आप देख सकते हो पाँच मिनट हो गई हैं, सभी जो मठरियाँ हैं ऊपर फूल के आ गई हैं, एक साइड से हल्की सी गोल्डन हो गई हैं। तो मैं इसको धीरे धीरे पलट देती हूँ सभी को। और ये इसको फ्राई करने में करीब आपको 10-12 मिनट आराम से लग जाएँगे। तो बहुत ही सब्र के साथ, बहुत ही पेशेंस के साथ में आपको इसे फ्राई करना है। जल्दबाजी करोगे तो ये अंदर से कच्ची रह जाएँगी, ऊपर से गोल्डन हो जाएँगी। तो करीब 10-12 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हो अलट पलट के मैंने इसको अच्छे से कुरकुरा कर लिया है। लाइट गोल्डन कलर का आ चुका है, बढ़िया से सिक्के रेडी हो गई हैं। तो हम आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है। तो गैस को बंद कर देंगे, गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसको निकाल लेते हैं। तो गर्मा गर्म खस्ता मेथी वाली मठरी बनके रेडी है। तो आप इस तरह से इसे बनाइए, जरूर से बनाइएगा। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और बहुत ही बढ़िया बनी है। और फ्राई करने के बाद में जस्ट डबल हो गई है, बहुत ही कुरकुरी, बहुत ही खस्ता है। जैसे ही ठंडी होती जाएँगी वैसे ही ये बहुत ही कुरकुरी और खस्ता होती जाएँगी। आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप मुझे कमेंट जरूर से कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। ये अभी गर्म हो रही हैं तो इसलिए अभी थोड़ा सा ये सॉफ्ट है, लेकिन खस्ता हो।